hello doston, khempur repair YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मेरे पास ये एक आप देख सकते हैं लाइट रिपेयर के लिए आई थी और दोस्तों ये पूरी तरह से ख़राब थी, इसका ड्राइवर यहाँ पर जल गया था और इसकी LED भी शॉर्ट हो गई थी। तो फ़िलहाल इसका सामान मैंने निकाल दिया है और ये आप देख सकते हैं कि इसमें और कुछ नहीं है, ये बिल्कुल खाली है। और अगर आपके पास ये इस तरह की लाइट है तो फिर आप इसको फेंके नहीं, आप इससे एक बहुत ही अच्छी लाइट बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे वो सब मैं आपको बताने वाला हूं। यहाँ पर दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं इससे एक 12 वोल्ट की बहुत ही अच्छी लाइट, और आप इस लाइट का यूज़ कर सकते हैं अपनी इमरजेंसी में। जब आपका इन्वर्टर वगैरह डाउन हो जाता है तो आप इस तरह की लाइट को चला सकते हैं और इसका उजाला भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस लाइट को बनाने के लिए आप किसी भी 12 वोल्ट की LED जो पैनल आते हैं उनका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास, मैं आपको दिखा देता हूँ, पैनल है जो कि मैंने आपको पहले भी वीडियोस में दिखाया है। दोस्तों ये 12 वोल्ट का है और इसके साथ इस तरह के जो स्ट्रिप हैं वो भी आती हैं और ये भी 12 वोल्ट की है, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों ये इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है जितना अच्छा ये है। ठीक है, ये अगर आपके पास है तो आप इसी का यूज़ करें। हालांकि इसको लगाने में आपको आसानी होगी, इसको आप कट करके आसानी से यहाँ पर चिपका सकते हैं बहुत ही जल्दी में, लेकिन ये इत-, मुझे लगता नहीं कि ये इतना अच्छा हो, क्योंकि मैं दोनों तरह के यूज़ करता हूँ तो मुझे जो है वो ये इतना अच्छा नहीं लगता है। इसकी LED जो है ये वाली आप देख सकते हैं, बड़ी वाली, ये जल्दी ख़राब हो जाती है और इसमें जो ये छोटी LED लगी है तो ये थोड़ा देर से ख़राब होती है, बल्कि ख़राब ही नहीं होती है। ठीक है, तो मेरे हिसाब से ये ठीक नहीं है, ये ठीक है। देखिए दोस्तों एक चीज़ समझ लीजिए, यहाँ पर जो ये तीन तीन LED लगी हैं वो एक सीरीज में एक पैटर्न में लगी हैं। आप चाहें तो इन तीन LED को भी यहाँ पर, इन तीन को या इनमें से किसी भी तीन LED को यहाँ पर आप 12 वोल्ट से चला सकते हैं। ठीक है, आप इसमें से एक LED नहीं चला सकते, दो नहीं चला सकते, तीन चला सकते हैं। तो आप चाहें तो काट कर तीन LED का यूज कर सकते हैं। तो मैं सिंपल इसी तरह से इन LED को यूज करूंगा। यहाँ पर मैं 12-12 वोल्ट की सप्लाई दूंगा इन छह छह LED को, ठीक है, इन छह को और इन छह को। इस तरीके से हमें इसके कनेक्शन करना है। ध्यान आपको ये रखना है, जिधर हमारी ये दो LED लगी हैं इस रेजिस्टेंस से, जिधर दो लगी हैं वो हमारा माइनस है और जिधर एक लगी है वो हमारा प्लस है। ठीक है, तो इसी तरह से कनेक्शन करना है, बिल्कुल सिंपल है। ये माइनस है और ये माइनस है, ये प्लस है ये साइड और ये साइड प्लस है। ठीक है, तो मैं इसको क्या करता हूं, यहाँ पर छह छह LED को, वो सॉरी दोस्तों बारह बारह LED को जो है वो कट करके दो पत्तियां इसकी बना लेता हूं यहां तक। ठीक है, उसके बाद हम इसके कनेक्शन करेंगे। और यहाँ पर ध्यान रखें कि इसमें जो ये यहाँ पर जो इसमें कोडिंग हुई हुई है इसके कॉपर के ऊपर, प्रिंट के ऊपर, तो इसको हमें कोडिंग को यहाँ पर स्क्रैच करके हटा देना है, जिससे कि हम इसके कनेक्शन अच्छे से कर सकें। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ इस तरह से यहाँ पर 12-12 LED लगाना है, ठीक है। 12 LED इस साइड में, 12 LED इस साइड में, ऐसे लगाऊंगा मैं तो ये नहीं आ पाएगा, इसमें यहाँ पर LED हमारी कट जाएगी, ठीक है। तो मैं इस तरीके से यहाँ पर 12 LED का जो पत्ता है उसको यहाँ पर कट कर लेता हूँ इतना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इतना, ठीक है। और उसको मैं कट करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि आपको कैसे इसके कनेक्शन वगैरह करना है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ दोस्तों, अगर आप इन्वर्टर की बैटरी पे यूज़ करेंगे तो फिर आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसको इन्वर्टर की बैटरी पे यूज़ करेंगे तो इन्वर्टर की बैटरी जो है वो जब फुल चार्ज होती है तो उसके वोल्ट 12 से बढ़कर 14 हो जाते हैं। तो आप उसको कैसे यूज़ करेंगे 14 वोल्ट पे, क्योंकि लगातार चलाएंगे तो ये 14 वोल्ट पे ख़राब हो सकती है, बल्कि हो भी जाती है। तो उसका मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि आप उसको कैसे चला सकते हैं, तो वीडियो पर आप बने रहें। यहाँ पर पहले मैं इसको कट कर लेता हूँ।
Fifteen minutes later.
देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है वो मैंने इसको कट कर लिया है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसको कट करने के बाद जो है यहाँ पर इसमें जो ये पत्तियां हैं इनको आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इसकी जो सोल्डरिंग है वो आयरन से अच्छी तरह से कर ली है, ठीक है। जिससे कि दोस्तों क्या होगा कि हमें यहाँ पर कनेक्शन करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर हमने इसके प्रिंट जो हैं उनको यहाँ पर साफ कर लिया, जो पॉलिश था उसको छुटा कर यहाँ पर और इस पर सोल्डरिंग कर दी है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों दोनों यहाँ पर मैंने इस तरीके से कर ली है, उसके किनारे यहाँ कर ली है बिल्कुल एकसार, ठीक है, छोटी बड़ी यहाँ पर नहीं रखी है। अब इसको हमें पहले तो चिपकाना है और ये चीज़ आप ध्यान रखें कि ये जो मेरे पास में पैनल है उसमें ग्राउंड इस तरफ है, जिधर हमारे दो LED लगी है उस तरफ ग्राउंड है, वैसे ही यहाँ पर दो है तो ये ग्राउंड है, ठीक है। उसी तरह से इसका है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि ग्राउंड किधर है और प्लस किधर है, ठीक है। उसी हिसाब से आप इसके कनेक्शन करें। मैं फिलहाल इस यहाँ पर जो है इसको चिपका लेता हूँ।
A few moments later.
दोस्तों आप देख सकते हैं इसको मैंने चिपका दिया है। अब हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं और यहाँ पर जो मैं कनेक्शन करूंगा पहले मैं इसके नेगेटिव के कनेक्शन कर लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर हमने इसके नेगेटिव के जो कनेक्शन है वो यहाँ पर चारों कनेक्शन आप देख सकते हैं कर दिए। ये हमारी पॉजिटिव की वायर है और अब मैं इसके चार कनेक्शन पॉजिटिव के भी कर देता हूँ। दोस्तों पॉजिटिव के कनेक्शन भी आप देख सकते हैं कि इसके मैंने यहाँ पर कर दिए हैं, ठीक है। अभी हमारी ये वायर बच गई है। दोस्तों आप इसकी वायर को डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट नहीं लगाऊंगा। यहाँ पर दोस्तों मैं इसमें दो डायोड लगाने वाला हूँ और डायोड किस तरह से लगाऊंगा वो भी आप देख लीजिए। देखिए डायोड जो है इसमें यहाँ पर जो ये आप देख सकते हैं व्हाइट वाला इसमें जो सिरा है इसका पट्टा वो इस साइड में है और इस डायोड का भी इस साइड में, ठीक है। यानी कि डायोड हमारे सीरीज में है। दो डायोड का यूज कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इसमें जो मैं इसको जो यूज करूंगा वो करूंगा इन्वर्टर की बैटरी से, और इन्वर्टर जब चार्ज होता है तो वहां पर 12 वोल्ट से बढ़कर जो है वोल्ट आ जाते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि डायोड को हमने ले लिया है, जिधर पट्टे की साइड है वो हमें पत्ती पर लगाना है, ठीक है, लाइट पर, और जिधर हमारी सादा साइड है ब्लैक कलर की उधर हमें पावर की वायर लगाना है, ठीक है। इस तरह से इसे कनेक्शन करना है। आप चाहें तो डायोड पर स्लिप पाइप लगा सकते हैं। फिलहाल मैं इस पर कुछ भी नहीं लगाऊंगा क्योंकि दोस्तों इसमें इसका कवर काफ़ी ऊंचा है तो यहाँ पर ये टच वच नहीं होगा। आप चाहें तो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डायोड को ले लिया है। थोड़ा सोल्डरिंग मैं सही से करता हूँ। यहाँ पर जो सोल्डरिंग है वो ठीक से नहीं हुई है, डायोड जो है वो हमारा हिल रहा है, ठीक है। तो मैं फिर से यहाँ पर और सोल्डर लेकर ये सोल्डरिंग कर दी है मैंने अच्छी तरह से। इस तरह की लाइट बनाना बिल्कुल इजी है और आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों ये हमने कंप्लीट कर दी है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमने इसको अच्छी तरह से बंद कर दिया है। अब मैं इसको चेक करने के लिए 12 वोल्ट की वायर ले लेता हूँ जो कि मैं मेरी बैटरी से कनेक्ट है, ठीक है। और इसको हम देखेंगे तो देखिए कितनी अच्छी यहाँ पर ये ग्लो हो रही है, इसकी लाइट काफ़ी ज़्यादा है। और मैं अभी आपको इसको कैमरे में दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर ये आ जाती है तो ठीक है। देखिए काफ़ी ज़्यादा इसकी यहाँ पर लाइट है और मैं थोड़ी सी शॉप की लाइट ऑफ करता हूँ तो देखना आप कितनी ज़्यादा लाइट यहाँ पर ये कर रही है, ठीक है। तो आप दोस्तों इस तरह से अपने ख़राब बल्ब से एक बहुत ही अच्छी लाइट बना सकते हैं और जिसको आप कभी भी इमरजेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका इन्वर्टर डाउन हो जाता है तो आप इस तरह की लाइट को डायरेक्ट अपनी बैटरी से कनेक्ट करके जो उजाला है उसको कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप इस तरह की लाइट ज़रूर बनाएं अगर आपके पास कोई ख़राब लाइट है तो। और दोस्तों वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो समय समय पर मिलते रहते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।